हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने चैनल पे दोस्तो इंडियन रेलवेस के ट्रेंज में सेकेंड एसी को बहुत ही कमफिटिबल माना जाता है इस कोच में ट्रैवल करने पर आपको बहुत अच्छी सुविधाय मिलती है तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाल करना बहुत आरामदायक रहता है इस कंपर टू अधर कोचे इस स्लीपर क्लास हो गए या फिर जेनरल क्लास हो गए सेकेंड इसी कोच का खिराया बहुत है वह नॉर्मल दुसरे क्लास से जादा होता है सेकेंड एसी के कोच में आपको एक कैबिन में चार सीट मिलेंगे जैस में तोटल 6 सीट्स होते हैं लोवर मिडल अपर उसका उपोजिट से हम सेकेंड एसी में मिडल बर्थ नहीं रहता है दोस्तों सेकेंड एसी के कोच में आपको रीडिंग लाइट्स मिलता है जिससे कि आप यात्रा गजागान बुक्स और निउस्पेपर पड़ सकते एक टेबल रहता है जिसके उपर आप लंच प्रेकफास्ट कर सकते मोबाइल लापटॉप चार्ज करने के लिए चार्जिंग पॉइंट रहता है इसके जो विंडोस रहते हैं विंडोस बड़े रहते हैं विंडोस पर कर्टेंस लगे रहते हैं अगर आपका कैबिन है कैबिन म होते हैं और साइड में दो सीट साइड लोर और साइड अपर रहते हैं सेकेंड एसी में यातरा के दौरान आपको लेने प्रोवाइड किया जाता है जैसी कंबल चादर तक्या बेट शीट पिलो अपर सीट पे जाने के लिए साइड में सीडी रहता है उस सीडी पे चड़के आप परशी या साइड या सिट पर जा सकते है स्टी रेता है नहीं। है कौ चौनर Hmm सब्सक्राइब लाज़न होती है एह वह आपको अपको उपलब कराते हैं वहीं कोच यह बिद्वह है है यातरा के दौरान दूस्तों इन कोचिस के सीट के साइड में water bottle holder रहता है जहां पर वाटो बाटल रख सकते हैं और रोर सीट के नीचे हाप अपना लगेजर रख सकते हैं और साइड क्लिट कोच की साफ सपाई भी अच्छे से की जाती है देट максим Hertie Heart एवलेबल है तो आप अंट्री का शिया दोरवान फूड hey मैं आप online food order करके कि ऊपका सकते हैं महीं पर बात करें दोस्तों अगर आप pr compelling है के से इसे कोछ मिश्न करके हैं यह जैसे कि राजधान indifferent औरी childhood आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि इसका पैसा टिकेट में इन फूर किया जाता है और वहीं पे अगर फूद करेंगे आपको पैसे देने के बाद आपको उसके लिए पैसे देने पड़ते हैं दोस्तो second AC coach में आपके सुरक्षा का भी अच्छा ख्याल रखा जाता है यहाँ पे RPA personal regular intervals पे आपके coaches की round लगाते रहते हैं एक खास बात यह है कि second AC coach में outside vendors जो रहते हैं stations पे या फिर बाहर के वो नहीं आ सकते हैं जिससे की यात्रियों को कोई भी परिशानी नहीं होती है तो second AC coach सारे maximum सारे mail और express trains में रहते हैं और premium trains में भी रहते हैं तो आप second AC coach में travel कर सकते हैं आराम से और general class की तो बाती कुछ और है उसमें तो जबदस्त भीड रहता है वहीं पर second AC में इतना भीड नहीं रहता है दोस्तों अगर आपको आराम से travel करना है comfortably travel करना है और आपको भीड भाड बिल्कुल पसंद नहीं है तो आप second AC में travel कर सकते हैं इसमें आपको पूरा comfort मिलेगा बट वहीं पर बात करें किराय की तो second AC के किराया ज़्यादा होता है as compared to third AC और sleeper class तो दोस्तों आपने कभी second AC में travel किया है अगर किया है तो आपका travel experience कैसा रहा वह आप हमें comment में जरूर बता है दोस्तों ये थी जानकारी की second AC कोश में या त्रियो को क्या-कैस सुविधाय मिलती है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम यही पर समाप्त करते हैं आपको ये वीडियो कैसा लागा आप हमें comment में बताएं और अगर नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमारे चैनल को और लाइक करें और आपके अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें comment में लिके हम उसका answer देने की भरपूर कोशिश करेंगे तो चलिए हम मिलते हैं आप लोगों से अपने अगले नए वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर चैनल